नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से मैं आ गया हूं rajan verma आपके अपने YouTube channel ABC classes पर। जैसा कि आप बोर्ड पे ये सवाल देख पा रहे हैं, आप इनको ट्रिक से हमेशा करने की कोशिश करते हैं और हमेशा भूल जाते हैं। खैर मैं ट्रिक तो बताऊंगा ही, लेकिन साथ-साथ में मैं इसका बिल्कुल बेसिक और कंसेप्चुअल तरीका बताऊंगा जिससे आप कभी उसको भूले ही ना, है ना। मेरी क्लास में सिखाया जाता है बेसिक तरीका, साथ ही साथ में सिखाया जाता है उसका ट्रिक, जिससे आप क्वेश्चन को जल्दी और आसानी से कर सकें। ठीक है, तो इन क्वेश्चन को हम टोटल दस क्वेश्चन हैं, इन क्वेश्चन को हम एक एक करके सॉल्व करेंगे। और ऐसे क्वेश्चन एग्ज़ाम में बहुत ही आ, मुश्किल पैदा करते हैं। ठीक है, तो आज इनको हम सॉल्व करेंगे और आप देखेंगे कि इनको कितनी आसानी से सॉल्व किया जा रहा है। ठीक है, हम अपने क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, बहुत जल्दी जल्दी देखेंगे, ठीक है ना। ये हमारा हो गया। जब हमारा क्वेश्चन ऐसे नंबर सेम होगा और प्लस में चल रहा होगा तो हम इसका ऐसा फैक्टर करेंगे जो एक दूसरे के नज़दीक हो। टू वन जा टू, और इसमें जो बड़ा होता है वही आंसर हो जाता है। Twelve plus twelve plus twelve factor four into three, जो बड़ा है वो आंसर हो जाएगा। ठीक है, इसको करते हैं। इसको जब आप करेंगे तो two forty eight plus fifty two plus one forty four, ये बारह का स्क्वायर है, तो बारह यहाँ आ जाएगा, ये आठ का स्क्वायर है, ये सोलह का स्क्वायर है, ये आपका आंसर हो गया। ठीक है, अब हम अपने अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। ये वाला क्वेश्चन दे रखा है x equal to three plus two root two, find out करना है तो x की power four plus one upon x की पावर फोर। ठीक है, हमें ये निकालने के लिए सबसे पहले पता होना चाहिए x plus one upon x की वैल्यू पता होनी चाहिए। तो यहाँ पे वन अपॉन एक्स क्या हो जाएगा, जब हम वन अपॉन एक्स निकालते हैं तो ऐसे इक्वेशन का तो थ्री और ये जो साइन होता है उसका अपोजिट हो जाएगा। ठीक है, अब हम इसको अगर जोड़ दें तो आपका x plus one upon x कितना आ गया, ये और ये कट गया तो सिक्स आ गया। ठीक है, अब एक बार मैं बेसिक तरीके से बताता हूँ, उसके बाद इसका ट्रिक बताऊंगा, मात्र दो लाइन का होगा। अब हम इसको दोनों तरफ स्क्वायर कर दें, दोनों तरफ स्क्वायर कर दें तो हो जाएगा ए ए प्लस बी का whole square, x square plus one upon x square plus two two x into one upon x equal to thirty six, और ये क्या हो जाएगा x square plus one upon x square, और ये और ये कट गया और उधर को जाएगा तो ये हो जाएगा थर्टी फोर। हमें ये मिल गया है, लेकिन हमें चाहिए क्या एक्स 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 की power four plus one upon x की पावर फोर, हमें एक बार और स्क्वायर करना पड़ेगा, ठीक है। तो ये हो जाएगा आपकी एक्स की power four plus one upon x की power four plus two into x square into x into one upon x square equal to चौंतीस का स्क्वायर करेंगे तो वन वन फाइव सिक्स आएगा। जिसको स्क्वायर करना नहीं आता है वो देख लें, चौंतीस का स्क्वायर करना है, चार का स्क्वायर कितना होता है सोलह, तीन का स्क्वायर कितना होता है नौ होता है, ठीक है। अब बीच में क्या आएगा, इन दोनों का मल्टीप्लाई करिए, चार तीन बारह, उसमें दो का मल्टीप्लाई कर दीजिए, बारह दूनी चौबीस। अब हम छः का छः लिखेंगे, एक यहाँ कैरी हो जाएगा, ये पच्चीस हो जाएगा, पच्चीस का पाँच लिखेंगे, दो यहाँ कैरी हो जाएगा और ये नौ दो ग्यारह हो जाएगा, ठीक है। अब हमें क्या करना है, ये और ये कट गया, एक्स की power four plus one upon x की पावर फोर इक्वल टू ग्यारह सौ छप्पन माइनस माइनस का दो, तो ग्यारह सौ चौवन आपका आंसर हो गया, ठीक है। अब मैं आपको बताता हूँ इसका शॉर्ट ट्रिक। क्वेश्चन को सॉल्यूशन नोट करने के लिए वीडियो को पॉज कर लीजिएगा, उसके बाद नोट कर लीजिएगा, ठीक है। ये हो गया x plus one upon x equal to six हो गया, ठीक है ना। हमें एक बार स्क्वायर करना है इसका, एक बार स्क्वायर करेंगे तो हमें पता है मिल जाएगा one plus one upon x square मिल जाएगा। तो छः का आपको स्क्वायर करना है, छः का स्क्वायर, छः का स्क्वायर कितना होता है छत्तीस होता है। यहाँ पे प्लस साइन है तो हम यहाँ माइनस लगाएंगे और इस दो को यहाँ घटा देंगे, कितना आ जाएगा थर्टी फोर आ गया। अब हमें क्या फाइंड आउट करना है, एक एक बार और स्क्वायर करेंगे, x की power four plus one upon x की पावर फोर, ठीक है। तो हम इसका एक बार स्क्वायर करेंगे, एक बार और स्क्वायर करेंगे, थर्टी फोर का स्क्वायर, तो क्या हो जाएगा थर्टी फोर का स्क्वायर वन वन फाइव सिक्स, और यहाँ प्लस है तो यहाँ माइनस लगेगा और ये दो को यहाँ घटा देंगे, ग्यारह सौ चौवन हो गया आपका आंसर। मात्र दो लाइन में और मात्र दस सेकेंड के अंदर हो गया आपका आंसर। चलिए अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। x की वैल्यू दे रखी है x equal to three plus two root two, तो फाइंड आउट करना है root x minus one upon root x, ठीक है। हमें इसकी वैल्यू फाइंड आउट करनी है। तो हमें पता है x है तो ये वन अपॉन एक्स है, तो यहाँ पे वन अपॉन एक्स की वैल्यू क्या हो जाएगी, अच्छा एक बार करके बता देते हैं कैसे निकलता है, ठीक है।
एक्स, यहाँ पे वन अपॉन एक्स क्या हो जाएगा, वन अपॉन एक्स की value three plus two root two, ठीक है। अब इसका हम क्या करते हैं, कैसे सॉल्व करते हैं, मल्टीप्लाई करेंगे और ये जो माइनस यहाँ पे प्लस माइनस है तो प्लस है तो हम ऊपर और नीचे सेम का three minus two root two, three minus two root two ऐसे करेंगे, ठीक है ना। जो अगर यहाँ प्लस है तो ऊपर नीचे माइनस होगा, अगर यहाँ माइनस होता तो ऊपर नीचे प्लस प्लस होता, ठीक है। One upon x equal to क्या हो जाएगा, ऊपर क्या हो गया three minus two root two और ये क्या हो गया a plus b a minus b, a plus b a minus b मतलब a square minus b square, मतलब थ्री का square minus two root two का square, a square minus b square, ये हो गया three minus two root two upon three का स्क्वायर नाइन, और यहाँ पे इसको जब इसको, स्क्वायर हटाएंगे तो ये फोर हो जाएगा और ये फोर हो जाएगा और ये टू ही रहेगा, फोर टू जा एट माइनस एट हो गया। तो आपका वन अपॉन एक्स कितना आ गया, three minus two root two, ठीक है ना। अब आगे से आप ध्यान रखिएगा कि इस, इसको हम डायरेक्ट लिख लेंगे माइनस माइनस में, ठीक है ना, ठीक है। इसको मैं रफ करता हूँ, आगे चलता हूँ। आप लोग के पास ऑप्शन है पॉज करके नोट करने का, ठीक है ना, तो नोट नोट्स बना लीजिएगा। तो यहाँ पे आपकी इस, इसकी वैल्यू निकालनी है, क्या दे रखा है, root x minus one upon root x. अगर ऐसे क्वेश्चन दे रखा है ना, रूट में दे रखा है, तो बड़ी दिक्कत वाली बात है, हमें रूट हटाना पड़ेगा, ठीक है ना। अगर हम इसका स्क्वायर कर दें तो क्या हो जाएगा, x minus x a, a minus b का whole square, a square plus b square minus two a b, one upon x minus two, और a b x plus x into one upon x करेंगे तो वो कट जाएगा, ठीक है। तो हमें x की वैल्यू पता है, x की वैल्यू कितनी है, इतनी, x की वैल्यू है three plus two root two plus one upon x की वैल्यू कितनी है, वन अपॉन एक्स की वैल्यू है three minus two root two, यही तो निकाले हैं, और ये माइनस टू, ये और ये कट गया, थ्री और थ्री कितना हो गया, सिक्स हो गया, माइनस का ये टू है तो टू कितना हो गया, फोर आपका आंसर हो गया। चलिए अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। आइए, ये दोनों क्वेश्चन अभी रह गए थे, इनको हम कराते हैं। दोस्तों मैं अपनी पूरी कोशिश करता हूँ, ईमानदारी से पढ़ाता हूँ कि आप लोग को पूरा समझ में आए, बेसिक से पढ़ाता हूँ, एक एक चीज़ों को क्लियर करता हूँ, थोड़ा सा स्लो पढ़ाता हूँ। अगर स्पीड कम है तो आप लोग अपने यूट्यूब पे सेटिंग में जाके स्पीड को एक गुना डेढ़ गुना बढ़ा सकते हैं, ठीक है।
मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करिए और अपने सारे दोस्तों के साथ शेयर करिए अगर आपको ये क्लास पसंद आती है तो। प्लीज़ शेयर करिए, क्योंकि मैं ईमानदार हूँ, आप भी ईमानदारी से ही अपना काम करिए। चलिए इसको देखते हैं। जब भी ऐसा क्वेश्चन आ जाए इसमें बड़ा कौन है, तो थोड़ी दिक्कत वाली बात है कि हमें रूट में दे रखा है तो हमें नहीं पता है। तो ऐसे में हम क्या करते हैं, हम निकालते हैं एलसीएम। किसका निकालेंगे? जो रूट है, तीन, चार, छः और बारह का एलसीएम निकालेंगे। इनका एलसीएम निकालेंगे तो एलसीएम भी आएगा बारह, ठीक है। अब हमारे पास जो नंबर है हम उनको ऐसे लिख लेते हैं, ठीक है। अब जो बारह आपका एलसीएम आया है ना, तो हमारे पास ये जो क्यूब है, ये जो क्यूब है तीन, इसमें हम किसका मल्टीप्लाई करें कि बारह बन जाएगा? चार का मल्टीप्लाई करेंगे और यहाँ पे इसकी पावर चार लगाएंगे। यहाँ पे कितना है? चार है, तो किसका मल्टीप्लाई करें कि बारह बन जाए? तीन का मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ पे तीन का क्यूब लगाएंगे, ठीक है। यहाँ पे कितना है? छः है, तो छः में दो का मल्टीप्लाई करेंगे तो बारह होगा, तो यहाँ पे दो का पावर में दो लगा देंगे, ठीक है। अब ये आपका हो गया तीन चार तिहाई बारह, और चार का चार का गुणा चार बार करेंगे, चार चौक सोलह, सोलह का स्क्वायर दो सौ छप्पन, मतलब चार को चार बार करेंगे तो दो सौ छप्पन आएगा ना। और चार तिहाई बारह, छः को तीन बार करेंगे तो छः छः छत्तीस, और छः का क्यूब दो सौ सोलह होता है। और ये क्या हो गया, छः दूनी बारह, और पंद्रह का स्क्वायर करेंगे तो दो सौ पच्चीस होता है, ठीक है। और ये तो बारह है ही, तो जब ये बारह है तो कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं है, एक का गुणा करेंगे एक तो कोई मतलब नहीं है। अब जब हमें मिल गया सबका रूट में बारह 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 आ गया, तो हमें क्या देखना है, बस हमें अब ये नंबर देखना है कौन बड़ा है। कौन बड़ा है? दो सौ छप्पन बड़ा है, दो सौ छप्पन बड़ा है। आपका आंसर होगा, आपका आंसर क्या होगा, ये वाला है ना, तो आपका आंसर होगा थ्री रूट फोर बड़ा है, ठीक है। बात समझ में आई बबुआ? हैं, गोरखपुर महाराजगंज, हैं। आइए अब ऐसे ही इसको जब हम करेंगे तो एलसीएम निकालेंगे तीन छः चार का। एलसीएम निकालने का तरीका, जो सबसे बड़ा नंबर है उसका पहाड़ा पढ़ो, छः दूनी बारह, और ऐसा पहाड़ा पढ़ो कि वो बाकी सबसे कट रहा हो, ठीक है ना। तो एलसीएम कितना हो गया, बारह, ठीक है। यहाँ पे भी चार को लिख लो, दो को लिख लो, तीन को लिख लो, पाँच को लिख लो। यहाँ पे तीन है तो हमें बारह बनाना है तो चार का चार का गुणा करना पड़ेगा। यहाँ पे छः है, हमें बारह बनाना है, यहाँ पे चार लगेगा तो दो का गुणा करना है और यहाँ पे दो, यहाँ पे कितना है, चार है, हमें तीन का गुणा करना होगा और यहाँ पे तीन, ठीक है, ओके। यहाँ पे हाँ इसको मैंने अभी छोड़ दिया है, क्यों? अब वो यहाँ पे कुछ है ही नहीं तो हम करे करें क्या, है ना, बड़ी दिक्कत वाली बात है दोस्तों। जब रूट में दो है, यहाँ पे कुछ भी नहीं है ना, इसका मतलब दो होता है। यहाँ पे दो लिखा हुआ है, अगर नहीं लिखा है तो वो उसका मतलब है वो वहाँ पे दो होता है, ठीक है ना। तो दो है लेकिन उसको लिखा नहीं जाता है, ठीक है। तो दो है और बारह बनाना है तो छः का गुणा करेंगे और यहाँ पे भी छः का गुणा करेंगे, ठीक है। तो ये हो गया बारह और चार चौक सोलह, सोलह का स्क्वायर कितना होता है, सोलह का स्क्वायर दो सौ छप्पन है ना, पंद्रह का स्क्वायर दो सौ पच्चीस। ये हो गया बारह, दो की पावर छः है, है ना, तो दो की पावर मतलब दो को छः बार गुणा करना है तो आठ और आठ चौंसठ हो गया। कैसे, मैं कैसे कर रहा हूँ, मेरी भी कैलकुलेशन एक्चुअली तेज ज़्यादा अच्छी नहीं है, लेकिन कैसे कर रहा हूँ। दो की पावर छः का मतलब है दो गुणे दो गुणे दो गुणे दो गुणे दो गुणे दो, ठीक है। तो हमने क्या किया, हमें इतना पता है ये आठ होता है तो ये भी आठ होगा, ठीक है। तो वो उतना मन में कर लेते हैं, ये चौंसठ हो गया, ये बारह हो गया और तीन का स्क्वायर नौ हो गया, ये बारह हो गया, पाँच का क्यूब, पाँच का इस पाँच को तीन बार मल्टीप्लाई करेंगे तो पाँच पचम पच्चीस और पच्चीस पच्चीस एक सौ पच्चीस, ठीक है। तो आपको किसमें लिखना है, अवरोही क्रम में। अवरोही क्रम मतलब क्या होता है, बड़े से छोटे छोटे क्रम में लिखना है, मतलब डिसेंडिंग ऑर्डर में लिखना है। डिसेंडिंग मतलब क्या होता है, पहले बड़ा लिखेंगे फिर छोटा लिखेंगे। अब देखिए पावर आपको दिख रहा है सबकी बराबर है, सबसे बड़ा कौन है, सबसे बड़ा दो सौ छप्पन है, तो इसका मतलब थ्री रूट फोर पहले आएगा, उसके बाद कौन है, उसके बाद सबसे बड़ा ये है, मतलब कौन आएगा, फोर रूट फाइव आएगा, उसके बाद कौन आएगा, उसके बाद ये है, मतलब ये रूट टू आएगा, उसके बाद कौन आएगा, जो बचा वही आएगा, सिक्स रूट थ्री आएगा। बताइए बिल्कुल आसान भाषा में समझ में आया कि नहीं आया, बेसिक तरीका है ये बिल्कुल। एक बार आप ध्यान कर लेंगे, आप भूलेंगे नहीं इसको। अलग टाइप के क्वेश्चन होते हैं, ठीक है। मेरे पढ़ाने के बाद मेरे नोटबुक को रिवीजन ज़रूर किया करिए, ठीक है ना। चलिए एक क्वेश्चन ये बचा है, उसको भी कर लेते हैं। चलिए इस क्वेश्चन को भी कर लेते हैं। इसका सॉल्यूशन ऊपर है, ठीक है ना। दे रखा है चार सौ root plus zero point zero four zero plus zero point एक दो तीन चार पाँच, एक दो तीन चार पाँच और ये चार, ठीक है। पहले तो बेसिक समझ लीजिए, उसी से आपका शॉर्ट ट्रिक हो जाएगा। बेसिक और शॉर्ट ट्रिक एक ही में हो जाएगा। ये बीस का स्क्वायर है प्लस, इसको अगर आप देखिए, ठीक है ना, अंडर रूट रहने दीजिए। यहाँ से अगर पॉइंट हटाएंगे आप तो वन आ जाएगा, उसके बाद एक दो तीन चार, ठीक है, एक दो तीन चार, और ऊपर क्या है, ऊपर चार सौ बचा, इधर को तो छोड़ दीजिए, पॉइंट हटाने के बाद इनका तो मतलब नहीं रहा, ये चार सौ है तो ये कितना होगा, बीस होगा, प्लस पॉइंट हटाएंगे वन आएगा, तीन तीन छः, एक दो तीन चार पाँच छः, और ऊपर बाकी इधर जीरो का मतलब नहीं रहा, दो आएगा। ये हो गया आपका ट्वेंटी, ये हो गया आपका, एक बात बताइए, जीरो से जीरो काट दें, अब अगर sorry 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 sorry, ये क्या हो जाएगा, इसको चार सौ ये भी रहने दीजिए, ठीक है ना, ये चार सौ ही रहने दीजिए। अभी एक्चुअली मैं एक स्टेप आगे चला गया था तो मुझे रूट हटाना पड़ेगा, ठीक है, तो अभी आपको समझाने के लिए मैं ऐसे ही कर दे रहा हूँ, ठीक है, इसको चार ही रहने दीजिए। अब हम रूट हटाते हैं, रूट हटाएंगे तो ये बीस का हो, बीस है अपॉन ये क्या है, सौ गुणे सौ है, तो बटे में क्या आ जाएगा, सौ आ जाएगा, प्लस चार किसका होता है, दो का होता है, इसमें क्या है, ये एक हज़ार गुणे एक हज़ार है, ठीक है ना, ठीक है। अब यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये ट्वेंटी हो गया प्लस बीस को सौ से भाग करेंगे तो कितना आएगा, जीरो पॉइंट टू जीरो आएगा क्या, ठीक है ना, क्योंकि दशमलव हटाएंगे तो फिर नीचे वन जीरो जीरो आएगा, ठीक है, प्लस इसको अगर आप भाग करेंगे तो zero point zero zero two आएगा। अब पॉइंट हटाएंगे तो फिर नीचे एक हज़ार आ जाएगा, ठीक है। अब इनको जोड़ लेते हैं। जोड़ने का तरीका क्या है, बीस है और ये इधर पॉइंट में तो कुछ है नहीं, तो बीस का तो बीस रहेगा पॉइंट, ठीक है। दो है, दो आ गया, जीरो जीरो आ गया और लास्ट में दो है तो दो आ गया, ठीक है। इसका शॉर्ट ट्रिक क्या होगा? शॉर्ट ट्रिक क्या है, कुछ नहीं है, मैं बस एक स्टेप गायब कर दूंगा। थोड़ा सा आपको दिमाग लगाने को कहूँगा। दिमाग लगाना ये है कि आपको दिख रहा है ये बीस का है, ठीक है ना। क्या दिख रहा है, इसको अगर हम चार सौ को निकालेंगे बाहर तो बीस आएगा, ठीक है। मन में करना है ये, ठीक है ना, और बीस आएगा। और जब हम ये दशमलव हटाएंगे तो आप एक चीज़ ध्यान रखो, उसके बाद क्या आ रहा है, चार जीरो आ रहे हैं। तो जब रूट से हटाएंगे ना, ये हमेशा सम संख्या में ही जीरो आएगा। चार होगा, छः होगा, आठ होगा, तीन नहीं होगा, ठीक है ना। तीन भी हो सकता है, दस दाम सौ, ठीक है ना। तो क्या होगा, ये आपका जब दशमलव हटाएंगे तो हम नीचे जानते हैं क्या आएगा, चार जीरो आएगा। तो जब हम रूट हटाएंगे ना तो दो जीरो आएगा, मतलब सौ आएगा। और बीस को सौ से भाग करेंगे तो हम मन में जानते हैं कि जीरो पॉइंट टू जीरो आएगा, ठीक है। प्लस यहाँ पे जब इसको बाहर निकालेंगे तो दो आएगा, ठीक है। फिर हम क्या कहेंगे मन में, एक दो तीन चार पाँच छः, छः, छः संख्या है, मतलब नीचे छः जीरो होगा। और जब रूट के बाहर आएगा तो तीन जीरो बचेगा। और जब तीन जीरो से भाग करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, पॉइंट लगाएंगे जीरो जीरो, ठीक है ना, है ना, तभी तो नीचे तीन जीरो आएगा। मेरी बात समझ रहे हैं, कोई ट्रिक नहीं है, वही मैं बता रहा हूँ, ठीक है ना। हो गया आपका सॉल्यूशन, ठीक है दोस्तों। एक क्वेश्चन इसमें रह गया है, under root one, under root one plus under root one plus under root one, है ना। उसको आप करने का कोशिश करिएगा, मैं अपने नेक्स्ट लेक्चर में उसको बताऊंगा, ठीक है। थोड़ा सा ट्रिकी है, ध्यान दीजिएगा। मैंने उसका ऑप्शन नहीं दिया, मुझे ऑप्शन देना चाहिए था, ठीक है। कोई नहीं, मैं अगली, अगली क्लास में बताऊंगा उसको। तब तक आप लोग अपना ख्याल रखिए, अच्छे से पढ़ाई करिए और जीएस, बायोलॉजी, फिजिक्स, है ना, इन सारी चीज़ों पे भी ध्यान दीजिएगा। करंट अफेयर को पढ़ते रहिए, डेली का डेली पढ़ते रहिए, ठीक है। चीज़ों को अभी से कवर करके चलिए, ये मत सोचिएगा कि आपके पास तीन महीना है, तीन महीना नहीं है, आपके पास सिर्फ नब्बे दिन है। उस नब्बे दिन में एक एक दिन आपके लिए बहुत ही ज़्यादा ज़्यादा ज़रूरी है। एक भी दिन बर्बाद मत करिए अभी, तीस दिन मेहनत करिए, अगले आगे के सारे, उसके बाद सारा समय आपको मौज मस्ती ही करना है, ठीक है ना। चलिए, thank you so much.